हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter 1 का ये भाग 2 है question bank का solution. ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मैंने अपलोड किया था और प्रश्न बैंक के प्रश्नों का उत्तर अपलोड कर रहा हूँ। देखिए कुछ जो क्वेश्चन शॉर्ट है उन्हें समझा दे रहा हूँ और बहुत सारे क्वेश्चन जो लॉन्ग है उन्हें मैं नहीं समझाऊंगा, आप लोग उन्हें कर लीजिएगा क्योंकि उनके ऑलरेडी वीडियो पड़े हुए हैं। जैसे गास के नियम से कूलाम के नियम को आप सर्च करोगे, गास के नियम से कूलाम के नियम की व्युत्पत्ति कीजिए Shiv Coaching Classes में, तो आपको पूरा विधिवत मिल जाएगा। मैं आपको यहाँ पे सोल्यूशन दे रहा हूँ। ओके, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसे कहते हैं और इसका विमीय सूत्र मात्रक। देखिए ये आपके पास मान लीजिए कोई विद्युत क्षेत्र है, यहाँ पर पूरा, यहाँ पर एकांक आवेश रखा हुआ है, तो एकांक आवेश जितने बल का अनुभव करता है उसे हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। विद्युत क्षेत्र पर रखा हुआ एकांक आवेश जितने बल का अनुभव करता है उसे हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। समझने की कोशिश करें, आपके पास कोई आवेश है, किसी विद्युत क्षेत्र पर रखा हुआ है, तो एकांक आवेश जो है, है ना, विद्युत क्षेत्र पर जितने बल का अनुभव करता है उसे हम कहते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। यही है विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु पर स्थित एकांक धनावेश या परीक्षण धनावेश जितने बल का अनुभव करता है उसे उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। इसे कैपिटल इसे प्रदर्शित करते हैं। ई बराबर हो गया एफ अपान क्यू जीरो और इसका मात्रा क्या है, सदिश, सॉरी मात्रा क्या है, बल का मात्रक होता है न्यूटन, आवेश का होता है कूलाम, तो न्यूटन प्रति कूलाम। यह एक सदिश राशि है। सदिश मतलब, मतलब जिसे दिशा और परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है, जिसमें दिशा भी होता है परिमाण भी होता है। विमीय सूत्र यहाँ पर देखिए, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की विमीय सूत्र M L T power minus three एक पावर माइनस वन। तो ये हो गया आज का पहला क्वेश्चन। और मैं प्लेलिस्ट का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, प्लेलिस्ट का पूरा लिंक, वहाँ पे जो भी अपलोड होंगे आप लोग अच्छे से तैयार करते चलो। कई बच्चों कहना कि सर question bank तो है, आया ही नहीं है। अच्छा, M P B S C dot in पे आप जाकर चेक करो यार, है, है ना, फेक आप लोग मत समझो कि फेक है। मैं कभी फेक चीज़ों पर ध्यान ही नहीं देता हूँ, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है तभी मैं उसका आंसर या सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराता हूँ। ठीक, तो ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है आज का, देखिए किसी एक बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। क्या बोल के रखा है, किसी एक बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक। देखिए मान के चलता हूं यहाँ पर एक आवेश है प्लस क्यू ऊपर, आर दूरी पर एक अन्य आवेश है, आर दूरी पर हम मान के चलते हैं एक बिंदु पी है जिस पर हमें तीव्रता निकालनी है, तो आर दूरी पर एक बिंदु पी है जिस पर परीक्षण आवेश क्यू जीरो की कल्पना करते हैं। ठीक, तब कूलाम के नियम से आप लोगों ने पढ़ा होगा कि दो आवेशों के बीच जो लगने वाला बल होता है एफ बराबर one upon four pi epsilon naught, दोनों आवेश है तो एक है क्यू और एक क्यू जीरो, तो यहाँ पर अपन ने कर दिया बटे आर स्क्वायर। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का अभी फार्मूला आपने पढ़ा, ई बराबर एफ अपान क्यू जीरो। अच्छा, एफ का मान रख देंगे यदि हम, तो यहाँ से क्यू जीरो क्यू जीरो कट गया, जो आंसर आया वही आपका तीव्रता आ गया। तो स्क्रीनशॉट आप ले लो थोड़ा सा शॉर्टकट में, क्वेश्चन ही आप पे।
माना एक बिंदु वो है जिस पर प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है, आर दूरी पर एक बिंदु पी है जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। एक ये शॉर्ट तरीका है और एक लॉन्ग मेथड भी है जिसको मैंने कराया है, लॉन्ग मेथड कभी कराया है, लेकिन ये शॉर्ट मेथड है, ये आपका शिवलाल पैटर्न का है। तो शॉर्ट मेथड से आप लोग करें, कोई दिक्कत नहीं, बराबर नंबर आपको मिलेंगे। कूलाम के नियम से ये आपका यह बराबर हो गया one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर होता है, ठीक, ये हो गया आपका। तो दूसरा क्वेश्चन हो गया। और अब अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, किसी चालक को आवेशित करने की चालन विधि और प्रेरण विधि को समझाइए। चालन, चालन का मतलब क्या होता है? जैसे एक चालक को दूसरे चालक के संपर्क में रख दें, जैसे मान लीजिए ये दो चालक हैं, यदि इन दोनों को आपस में संपर्क में रख दिया जाए तो यदि एक गर्म है और एक थोड़ा सा ठंडा है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन कहाँ चलने लगेगा, ठंडे वस्तु की ओर। तो यदि एक आवेशित चालक है और एक अनावेशित, तो मान लीजिए इसमें आवेश है, इसमें आवेश नहीं है, जब इसको संपर्क कर में रखेंगे, दोनों धातु हैं, तो इसका जो आवेश है, है ना, ये जो आपका येलो कलर का दिख रहा है, ये ग्रीन कलर में, यानी ये आवेशित है, ये अनावेशित है, ठीक है। तो आवेश का, आवेशित यहाँ पर धातु से इलेक्ट्रॉन या आवेश कहाँ, चार्ज कहाँ चलने लगेंगे, यहाँ पर चलने लगे अनावेशित भाग पर। तो ये जो क्रिया है वो चालन कहलाती है, समझ रहे हैं ना। यानी एक आवेशित चालक लेते हैं और एक अनावेशित चालक को संपर्क में लाते हैं तो दोनों चालकों पर समान प्रकृति का आवेश फैल जाता है, मतलब अनावेशित वाले में आवेशित चालक से आवेश जाकर के फैल जाता है। यह पूरा प्रक्रम कहलाता है चालन विधि। सिंपल। प्रेरण विधि, प्रेरण विधि क्या है? प्रेरण विधि, प्रेरणा मतलब प्रेरित हो जाना। जैसे आप किसी स्कूल पे जा रहे हैं, आपका पढ़ने का मन नहीं लग रहा, लेकिन टीचर ने आपको समझाया कि बच्चे ऐसा पढ़ाई करो, तो आपके मन में प्रेरणा भावना जागृत हो गया और आपने पढ़ाई करने लगा। विद्युत तार आप देखे होंगे जिसमें हाई वोल्टेज ग्यारह हजार का वोल्ट होता है, नीचे से यदि आप गुजरते हैं तो प्रेरित होता है, वहाँ चुंबकीय फ्लक्स इतना ज़्यादा होता है कि खींचता हुआ है ना, चिड़चिड़ाहट की आवाज़ आती है, थोड़ा सा चिड़चिड़ाता हुआ आवाज़ आपको सुनाई देगा, मतलब वहाँ पर प्रेरण हो रहा है चारों तरफ। उसी प्रकार से कोई वस्तु है, आपस में क्या करेंगे, उसे रगड़ेंगे, रगड़ दें, है ना, तो उनमें आवेशित मतलब आवेश आ जाता है, वो आवेशित हो जाते हैं। और इस घर्षण आवेशन जो उत्पन्न होता है स्टूडेंट, उसके कारण एक तीव्रता उत्पन्न हो जाती है, चारों ओर फ्लक्स उत्पन्न होगा। जैसे देखिए कोई भी आपके पास चालक तार है, उसमें करंट फ्लो कर दे तो वो आवेश गति करेगा, आवेश गति के कारण वहां पर फ्लक्स उत्पन्न होगा। ये कंडीशन है, जब एक वस्तु को दूसरे वस्तु रगड़ते हैं तो आवेश तो उत्पन्न होता है, आवेश उत्पन्न होते हैं, उस आवेश को क्या बोलते हैं, घर्षण आवेश, समझ रहे हैं। और एक अनावेशित वस्तु को रख देते हैं जिसमें मान लीजिए आवेश क्या हो जाए, वहां से उत्पन्न आवेश उसके अनावेशित वस्तु पर चला जाए, तो यह जो प्रक्रिया है प्रेरण कहलाता है। जितना लिखा है इसको आप लोग अच्छे से लिख लेना। प्रेरण मतलब प्रेरित हो जाना, प्रेरित होकर के दूसरे में चले जाना। तो ये तीन नंबर के बहुत सारे क्वेश्चन करा दिए। अब शुरू होता है चार अंक वाले क्वेश्चन। देखिए ये part-2 है, ध्यान दीजिएगा, part-1 आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन पे रहेगा, है ना, वहां से आप लोग देख लेना।
देखिए पहला क्वेश्चन है चार नंबर वाले, किसी काले बॉक्स के पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र की सावधानी पूर्वक ली गई माप यह संकेत देता है कि बॉक्स के पृष्ठ से गुजरने वाला net flux eight point zero into ten to power three newton metre square प्रति कूलाम है। तो क्वेश्चन ही है अभी, बॉक्स के भीतर नेट आवेश कितना होगा और यदि बॉक्स के पृष्ठ पर नेट बहिर्मुखी फ्लक्स शून्य हो तो क्या आप यह निष्कर्ष निकालेंगे कि बॉक्स के भीतर कोई आवेश नहीं है। तो पहले का उत्तर फ्लक्स आपके पास दे के रखा है, आप लोगों ने पढ़ा है चुंबकीय फ्लक्स, ठीक है, आ, आप लोगों ने गास के नियम से पढ़ा होगा स्टूडेंट कि फाई बराबर Q upon epsilon naught, phi बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. यहाँ से मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूँ, फाई बराबर पढ़ा है, फाई जीरो बराबर क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट. यहाँ से क्यू निकालना चाहूँ तो phi zero into epsilon naught, तो संपूर्ण के लिए समीकरण लगा दिए, बस यही तो है, और वैल्यू पुट कर दिए, फाई का मान दे के रखा है, एप्सिलॉन नॉट का मान ये हो गया, दोनों का मल्टीप्लीकेशन करेंगे, ये हो गया नैनो कुलाम या कुलाम, नैनो में दस घाते नौ को गुणा करते हैं, ये सिंपल मतलब दस घाते माइनस नौ को गुणा करते हैं, तो ये हो गया कुलाम में, और दस घाते माइनस नौ का गुणा कर देंगे तो नैनो कुलाम हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन हो गया, फाई का मान दे के रखा था, है ना, नेट आवेश क्यू बराबर फाई, मतलब जो भी आपके पास एप्सिलॉन नॉट का मान है और चुंबकीय विद्युत फ्लक्स का मान है उसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास आएगा आएगा नेट आवेश। दूसरा क्वेश्चन जो था, यदि नेट फ्लक्स फाई बराबर जीरो हो तब यह आवश्यक नहीं है कि बॉक्स के अंदर कोई आवेश उपस्थित ना हो, परंतु यह आवश्यक है कि बॉक्स के अंदर आवेशों का बीजगणितीय योग शून्य होगा। इसका आंसर यही है। अब एक महत्वपूर्ण आंकिक क्वेश्चन मैं आपको समझाने जा रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, जो कि आपके चार नंबर में प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा सा, ये ये आपके पास क्वेश्चन है, चार गुणे दस घाते नौ सेंटीमीटर द्विध्रुव आघूर्ण का कोई द्विध्रुव द्विध्रुव विद्युत द्विध्रुव पांच गुणे दस घाते चार न्यूटन प्रति कूलाम परिमाण के एक समान विद्युत क्षेत्र की दिशा में तीस डिग्री पर संरेखित है, तो द्विध्रुव पर कार्यरत बल आघूर्ण के लिए परिणाम का परिकलन कीजिए। अच्छा, क्या क्या देके रखा है पहले समझो। द्विध्रुव आघूर्ण देके रखा है, द्विध्रुव आघूर्ण यानी पी का मान चार गुणे दस घाते माइनस नौ, ये तो देके रखा है, चलो कोई बात नहीं। कूलाम मीटर तो कूलाम मीटर यहाँ पर लिखा है। फिर आगे क्या देके रखा है, तीव्रता देके रखा है, ई का मान पांच गुणे दस घाते चार न्यूटन प्रति कूलाम, ये देके रखा है। कोण बराबर देके रखा है तीस डिग्री, तो ये देके रखा है। फिर अपन जानते हैं कि बल आघूर्ण का सूत्र क्या होता है, बलाघूर्ण या बल आघूर्ण टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। अच्छा, पी का मान जो है यहाँ पे पुट करो, है ना, पी का मान अपन ने रख दिया। फिर ई का मान है अपना यहाँ पे पुट करो, यहाँ पे माइनस है तो माइनस कर दीजिए, वैल्यू पुट कर देंगे, फिर आपका ये माइनस आएगा। इसके बाद इसका वैल्यू पुट करने के बाद देखिए साइन तीस का मान कितना होता है प्यारे भाई, एक बटे दो होता है। साइन तीस का मान एक बटे दो, बहुत सिंपल है यार, चार पंचा बीस, चार पंचा बीस कर दिया अपन ने, और ये है नौ में चार घटा दो माइनस पांच आ गया। सिंपल न्यूटन मीटर, कितना सिंपल इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है। आशा और उम्मीद है कि आप लोग इसे सिंपल तरीके से कर पाओगे।
और इसी प्रकार एक और आंकिक क्वेश्चन देके रखा है। यहाँ पर जो आंकिक क्वेश्चन है वहाँ पे कंप्लीट करा दे रहा हूँ। देखो जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन स्टूडेंट जो पूछे जा सकते हैं, है ना, तो आप लोग नोट डाउन कर लेना। इसका देखिए प्रश्न क्या बोला है, पहले बारीकी समझने की कोशिश करें। किसी बिंदु आवेश कारण उस बिंदु को केंद्र मानकर खींचे गए 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के गोलीय गाउसीय पृष्ठ पर वैद्युत फ्लक्स देके रखा है। यदि गाउसी पृष्ठ की त्रिज्या दोगुनी कर दी जाए तो उस पृष्ठ पर कितना फ्लक्स होगा, ये ये बताना है। और एक बिंदु आवेश का मान क्या होगा, क्या बिंदु आवेश का मान। अच्छा पहले अपन लगाते हैं बिंदु आवेश का मान, पहले दूसरा नंबर बी नंबर, बिंदु आवेश का मान डायरेक्ट हल करेंगे। बिंदु आवेश का मान इसको मैं हल करके बताऊंगा। यहाँ पे देखिए फाई बराबर आप लोगों ने पढ़ा होगा क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, तो आप बता दो भैया आवेश बराबर कितना होगा, फाई इंटू एप्सिलॉन नॉट। अब आपको वैल्यू पुट करना है, फाई का मान देके रखा है minus one point three into ten to power minus three दे के रखा है तो थ्री कर दो, और इसका मान कितना होता है eight point eight five four into ten to power minus twelve. एक काम करो बारह में तीन घटा दो तो आपका दस के घाते माइनस आपका नौ बचेगा। इसका मल्टीप्लीकेशन करके अपन कैलकुलेट कर लेते हैं, इसके बाद यहाँ पे लिख देंगे, और ऋणात्मक में ही आएगा तो ऋण में यहाँ का मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो इसका मैंने मल्टीप्लीकेशन किया तो eleven point five one zero two आता है, इतना ही रहने दो, और इसका हो जाएगा कूलाम, टोटल आवेश निकालना था कूलाम, ये हो गया। अच्छा दूसरा है, यदि गाउसी पृष्ठ की त्रिज्या दोगुनी कर दी जाए तो उसके पृष्ठ पर कितना फ्लक्स गुजरेगा। तो ध्यान दीजिएगा किसी गाउसी पृष्ठ पर गुजरने वाला वैद्युत जो फ्लक्स है उसकी त्रिज्या पर निर्भर ही नहीं करता है ना, तो जितना मान लीजिए फ्लक्स है उतना ही फ्लक्स रहेगा, बदलेगा नहीं, सिंपल है। आप लोग समझिएगा ये आपका जो फ्लक्स है वो त्रिज्या पर कहाँ डिपेंड कर रहा है, देख रहे हो ना। तो पहले का आंसर है यदि गाउसी पृष्ठ की त्रिज्या दोगुनी कर दी जाए तो उसके पृष्ठ पर flux minus one point zero into ten to power three ही रहेगा। सॉरी यहाँ पे जीरो था ना स्टूडेंट, तो अपन ने गड़बड़ कर दिया यहाँ पे, यहाँ पे जीरो करके आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, तो जब ये गलत हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे माइनस कर दो, बस वही रहेगा, वही रहेगा आपका, ठीक है, नाइन कूलाम, ये आंसर होगा। तो यहाँ पर हमने थ्री कर दिया इसलिए थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, यहाँ पर आपका जीरो होना चाहिए। तो ये हो गया कंप्लीट। तो चाहे आप त्रिज्या को दो गुनी कर दो, तीन गुनी कर दो, तो फ्लक्स के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, चाहे पांच गुना भी कर दो ना, फिर भी फ्लक्स के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका कंप्लीट। चलिए एक और अंकी क्वेश्चन है जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है प्यारे भाइयों, इसे आप लोग देखें। जांच द्वारा सुनिश्चित कीजिए कि K E square G M P N E विमाहीन है। भौतिक नियतांकों को सारणी देखकर इसका अनुपात का मान ज्ञात कीजिए, अनुपात क्या बताता है। तो ये विमीय विधि से है, इसको आपको है ना, ये चीज जो है इलेवेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा स्टूडेंट, इसलिए मैं यहाँ पे आपको समझाने वाला नहीं हूँ, इसे आप लोग अच्छे से कर लेना बस सिंपल तरीके से। यहाँ पर जो थोड़ा सा मैं कह दूं कि ये जो विमीय सूत्र है, जैसे के की बीमा है, फिर सी आवेश की बीमा है, और इसके बाद द्रव्यमान की बीमा है। एक बार मैं बल्कि पूरा चेक कर दे रहा हूं कि सही है कि गलत है।
तो आपका जो के का नियतांक का है M one L three T power minus four, ये ठीक है, यहाँ पे माइनस टू होगा, एक पावर माइनस टू, यदि क्योंकि आपका गलत होगा तो पूरा तरह से आप गलत कर पाओगे। यहाँ पर स्टूडेंट आपका जो सी ई आवेश है तो आवेश का होता है एक पावर वन, क्योंकि क्षेत्रफल बटे टी है ना, तो ये ए और टी हो गया अपना, सही है। ये अपना गुरुत्वीय जी का नियतांक होता है एम के पावर माइनस वन, एल के पावर थ्री और टी के पावर माइनस टू, ये हो गया माइनस टू, ठीक है। गड़बड़ नहीं करना, नहीं तो आप गलत कर दोगे। फिर आपका हो गया ये द्रव्यमान का, तो ये जीरो होगा और ये टी जीरो होगा, ठीक। इसके बाद इसकी टोटल बीमा यदि निकालें तो पूरा आ जाएगा जीरो जीरो, है ना, यानी क्षेत्रफल भी यहाँ पे कितना होगा, जीरो होगा। कैलकुलेशन करके आप वैल्यू पुट करेंगे तो जीरो आएगा। तो यहाँ पे वर्ग लगा है तो वर्ग हो गया इनमें, और एम दो ठो है तो दो बार, इसलिए ऐसा हो गया। चलिए आगे देखें, चूंकि ये एक बीमाहीन राशि है तो के का मान इतना होता है, जी का मान इतना होता है, के का मान नौ, नौ गुणे दस घाते नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम, ठीक है। जी का मान होता है छह दशमलव छह सात गुणे दस घाते माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, ठीक। ई का मान आपका होता है इलेक्ट्रॉन पर आवेश, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश one point six into ten to power minus nineteen, minus nineteen coulomb, ठीक है। और आपका स्मॉल एम, एम ई का मान हो जाएगा नाइन पॉइंट ये थर्टी वन है, ठीक है, किलोग्राम स्क्वायर। आप गलती मत करना। और यहाँ पे एम पी का मान है एक ठो स्मॉल एम पी, ठीक है, ये प्रोटॉन का जो मास है one point six seven into ten to power minus twenty seven, ये इलेक्ट्रॉन का मास है और ये प्रोटॉन का मास है। इलेक्ट्रॉन का मास यानी एम ई, प्रोटॉन का मास यानी एम पी, गलत नहीं करना आप लोग। फिर यहाँ पर आप देखें कैलकुलेशन गलत नहीं होना चाहिए, यहाँ पे दस घाते माइनस ग्यारह है, माइनस इकतीस है, माइनस ट्वेंटी सेवन है, टोटल आपका आएगा, हाँ इतना आ गया, ठीक है। तो गलती आपको नहीं करनी है प्यारे भाइयों, जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ उसको आपको पूरा कंप्लीटेड करना है। तो ये हो गया मैंने जो समझाने वाला चीज हो गया। एक वीडियो और लाऊंगा जिसमें चार पांच क्वेश्चन है, जो बड़े बड़े क्वेश्चन है स्टूडेंट, उसको मैं आपको स्क्रीनशॉट का देने का समय दे दूंगा, उसे आप लोग नोट डाउन कर लेना। तो ये छोटा सा वीडियो part-2 था और part-3 आएगा अभी, क्योंकि यार इतना लंबा हो रहा है, आदमी मेहनत करता है, पूरा इसको कैलकुलेट करता है, लिखता है, है ना, आपका गलत ना हो पाए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी का सवाल है। आप लोग बिल्कुल मिस्टेक नहीं करना। मैंने इसमें कुछ गलतियां की थी, जैसे कि देखिए कुछ चीज़ें मैं नहीं लिखता हूँ, है ना, तो उसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाता है जिसको मैं सुधार देता हूँ, आप लोग गलतियाँ नहीं करेंगे। तो स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग, और ये पूरा वीडियो आप लोग अच्छे से देखा करो और शेयर भी कर देना भाइयों। यदि आप शेयर करेंगे, अच्छे आप लोगों का सपोर्ट रहेगा स्टूडेंट, तो आप लोगों का हेल्प होता रहेगा और आप लोगों का मैं हेल्प करता रहूँगा। आप लोगों का हेल्प यानी मेरा हेल्प समझ लीजिएगा, इसलिए आपको अपने छोटे भाई के समान मानता हूं, तो आप लोग प्लीज़ शेयर करना। मेरे छोटे भाई एवं बहनें, मेरे छोटे-छोटे जो स्टूडेंट समझो, आप जो भी समझो, तो आप लोगों का प्यार सपोर्ट ही हमारा एक महत्वपूर्ण मोटिवेशन का एक प्रकार से जरिया होता है। इसलिए आशा और उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।